Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है, जिसको क्वेश्चन नंबर आपका 14, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। इससे पहले हमने एक से लेकर 13 तक short answer type question complete कर लिए, जिनके बारे में डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 14 की, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है पेप्टाइडों के संश्लेषण की कम से कम, ठीक है, कम से कम कितनी विधि बतानी है, तीन विधियों का वर्णन कीजिए। यानी कि पेप्टाइड का फॉर्मेशन करने की कम से कम आपको तीन विधि बतानी है, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड अमीनो एसिड के जो ग्रुप, अमीनो एसिड के जो दोनों आपके समूह होते हैं NH2 और COOH, ठीक है, तो इसमें एक ग्रुप का एक ग्रुप एक अमाइनो एसिड का NH2 group होगा, दूसरे अमाइनो एसिड का आपका COOH group होगा, ठीक है। ये क्या होगा आपका NH2 group, ठीक है, NH2 plus दूसरे का क्या होगा COOH group, ठीक है, COOH। तो यहाँ से क्या होगा आपका इसका हाइड्रोजन और इसका OH, ठीक है, क्या हो जाएगा माइनस एच टू ओ। जब ये बाहर निकल जाएगा तो यहाँ पर आपका नाइट्रोजन और कार्बन, कुछ इस तरह से नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में जो आपका बॉन्ड बनेगा इसे पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। जब ये श्रृंखला आपकी लंबी हो जाती है, एक से कई ज़्यादा आपके बॉन्ड देखने को मिल जाए पेप्टाइड बॉन्ड, तो उन्हें कहते हैं पेप्टाइड। क्या कहते हैं, पेप्टाइडों, ठीक है। तो बस यही बताना है, कम से कम तीन विधियां लिखनी है जिनके द्वारा आप पेप्टाइडों को सिंथेसिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं सिंथेसिस ऑफ पेप्टाइड्स। कह रहे हैं पेप्टाइडों की सिंथेसिस की निम्न पेप्टाइडों की सिंथेसिस निम्न पदों में होती है। कौन कौन से आपके जो है पद दे रखे हैं या स्टेप्स हैं जिनमें हम पेप्टाइड का सिंथेसिस कर सकते हैं। नंबर एक, अमाइनो ग्रुप की सुरक्षा। जो आपका अमाइनो ग्रुप होता है NH2, इसकी आपको क्या करनी है, सुरक्षा या protection, amino acid amino group की प्रोटेक्शन। नंबर एक कह रहा है अमाइनो एसिड के अणु में NH2 तथा COOH दोनों समूहों की उपस्थिति के कारण उपस्थिति के कारण साल्ट बनाते हैं, इन्हें ज्विटर आयन कहते हैं। अमाइनो एसिड में आपके दोनों ग्रुप होते हैं, NH2 group होता है और आपका COOH, ठीक है, ये दोनों ग्रुप होते हैं। इसी कारण ये कर, क्या करते हैं, इनर साल्ट बनाते हैं। क्या बनाते हैं, इनर, मतलब एक ही यौगिक के अंदर इनमें क्या होता है, एक ही यौगिक होगा और उसी में आपको क्या मिलेगा देखने को, दो आयन, ठीक है, या ज्विटर आयन हम कह सकते हैं। ये आपका क्या हो गया, अमाइनो एसिड, ठीक है, और ये आपका क्या है, अमाइनो एसिड ही है दूसरा, ठीक है। इसमें क्या है आपका जो COOH, इसका हाइड्रोजन क्या हो रहा है, निकल रहा है, तो इस पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। प्लस दूसरा क्या है, अब ये देखो यहाँ से जो आपका हाइड्रोजन निकला है और आपका जो नाइट्रोजन पे आपका लोन पेयर होता है, तो ये हाइड्रोजन प्लस की फॉर्म में निकला, ये कहाँ जाएगा आपका नाइट्रोजन से लग जाएगा। अब नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बना रहा है, चार बॉन्ड बना रहा है। यहाँ पर नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बना रहा है भाई, नाइट्रोजन पे तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं आपके कुछ इस तरह से।
प्लस क्या है आपका सी एच टू लगा हुआ है नाइट्रोजन से, प्लस आपका C double O H group है। तो यहाँ पर नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बना रहा है अभी? चार बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। तो इस तरह से नाइट्रोजन पे कैसा आ जाएगा? प्लस का, और यहाँ से जो सी डबल ओ एच से एच हट गया था तो ऑक्सीजन पे कैसा आ जाएगा? माइनस का, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? ज्विटर आयन कहलाता है। क्या कहलाता है? ज्विटर आयन, ठीक है। और ये क्या बना रहा है आपका? इनर साल्ट बना रहा है, ठीक है। अतः इस क्रिया को रोकने के लिए NH2 ग्रुप का एक प्रोटेक्टिंग ग्रुप इंट्रोड्यूस कराते हैं। अब ये मतलब कि इसमें ज्विटर आयन ना बने या इसका इनर साल्ट ना बने, इस क्रिया को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, जो आपका NH2 ग्रुप है इसका हम क्या करते हैं, प्रोटेक्टिंग ग्रुप से इसको इंट्रोड्यूस कराते हैं, ठीक है। किससे? प्रोटेक्टिंग ग्रुप से, या इसका क्या इसकी सुरक्षा करें, ठीक है। सुरक्षात्मक ग्रुप से हम इसको इंट्रोड्यूस कराते हैं या इसको मिलवाते हैं। कह रहा है प्रोटेक्टिंग ग्रुप में निम्न गुणों का होना आवश्यक है। अब आपका जो सुरक्षात्मक ग्रुप होगा या सुरक्षात्मक समूह होगा उसमें कुछ गुण भी होने चाहिए, तभी वो उसकी जो है सुरक्षा कर सकता है, इसको प्रोटेक्ट कर सकता है, ठीक है। नंबर वन कह रहा है यह समूह अमाइनो समूह से आसानी से अटैचेबल हो, मतलब NH2 ग्रुप से ये आसानी से जुड़ जाए, ठीक है। किससे? NH2 ग्रुप से, अमाइनो एसिड का जो NH2 ग्रुप है उससे आसानी से जुड़ने वाला हो या जुड़ जाए। दूसरा कह रहा है पेप्टाइड बॉन्ड बनते समय यह निष्क्रिय रहना चाहिए। जब नाइट्रोजन NH2 और COOH इनके बीच में बॉन्ड बन रहा हो, वहां से H2O निकल रहा हो और इनके बीच में जब बॉन्ड बन रहा हो, ठीक है, नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में बॉन्ड बन रहा हो, उस समय ये जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप है ये कैसा रहना चाहिए? निष्क्रिय, ठीक है। उस समय ये क्रिया नहीं करनी चाहिए इसको। थर्ड कह रहा है विस्थापित करते समय पेप्टाइड बॉन्ड तथा अमाइनो एसिड के फंक्शनल ग्रुप पर कोई प्रभाव ना पड़े। जब इसको बाद में निकाला जाए, इसको रिमूव किया जाए, उस समय आपका जो पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है कार्बन नाइट्रोजन के बीच में उस पर और अमाइनो एसिड के फंक्शनल ग्रुप पर कोई प्रभाव ना पड़े, ठीक है, इनमें कोई चेंजिंग ना हो। तो ये गुण होने चाहिए किसके अंतर्गत? आपके प्रोटेक्टिंग ग्रुप के अंतर्गत, तभी वो NH2 को प्रोटेक्ट कर सकता है। इसके लिए प्रोटेक्टिंग ग्रुप उपयोग किए जाते हैं। निम्न प्रोटेक्टिंग ग्रुप जो है इसके लिए उपयोग किए जाते हैं। नंबर वन आपका क्या आ जाएगा? थैलिल। क्या आ जाएगा? थैलिल, जो आपका क्या होता है? C C O C six H four C O, ठीक है। क्या होगा आपका? सी ओ और आपका सी सिक्स एच फोर आपका सी ओ, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका थैलिल, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? थैलिल हो जाएगा। ये आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप है, ठीक है। सेकंड आपका क्या है? पैराटोलून सल्फोनिल क्लोराइड। क्या है आपका? पैराटोलून और सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका पैराटोलून, यानी कि पैरा पोजीशन पे क्या लगा हुआ आपका? सी एच थ्री लगा हुआ है, ठीक है। बाकी आपका सी सिक्स और H four S O two, ये हो जाएगा पैराटोलून सल्फोनिक क्लोराइड, ठीक है, पैराटोलून सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है।
तो ये आपका दूसरा जो है आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप है, ठीक है, दूसरा प्रोटेक्टिंग ग्रुप है। ये तो थे आपके NH2 या अमीनो ग्रुप को प्रोटेक्ट करने वाले। सेकंड कह रहा है सी डबल एच ग्रुप को क्रियाशील बनाना, उसको क्या करना है, NH2 को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। और जो आपका सी डबल एच ग्रुप है इसको कैसा करना है, आपको एक्टिव करना है, ठीक है, या इसको क्रियाशील बनाना है, ठीक है, activation of the C double O H group, ठीक है। इसकी क्रियाशीलता को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है, किस तरह से इसको एक्टिवेट करेंगे। कह रहा है प्रोटेक्ट अमाइनो एसिड के सी डबल ओ एच समूह को एसिड क्लोराइड एस्टर या आपका क्या होगा, मिक्स्ड एनहाइड्राइड में बदलकर, किसमें, जो आपका अमाइनो एसिड, ठीक है, प्रोटेक्ट अमाइनो एसिड कौन सा, प्रोटेक्ट, जिस जिसको हमने क्या करा, ऊपर हमने देखा था दो तीन ग्रुप या यौगिक जो आपके क्या करेंगे, NH2 को प्रोटेक्ट करेंगे, किसको, NH2 को प्रोटेक्ट करेंगे, तो वही आपका कौन सा होगा, प्रोटेक्ट अमाइनो एसिड का जो सी डबल ओ एच ग्रुप होगा उसको एसिड क्लोराइड एस्टर या मिक्स्ड एनहाइड्राइड में बदलकर क्रियाशील बना लेते हैं, ठीक है। किसमें बदलकर, इसको या तो आप एसिड क्लोराइड एस्टर में बदल लो या क्या बना लो, इसका मिक्स्ड एनहाइड्राइड बना लो, ये दो चीज़ों में इसको कन्वर्ट कर लो, ठीक है, सी डबल एच समूह को, फिर ये कैसा हो जाएगा आपका, क्रियाशील हो जाएगा, मीन्स क्रिया करने लगेगा, ठीक है। तो हमने ये क्या ले लिया आपका अमाइनो एसिड, क्या है आपका ए ए, ठीक है, अमाइनो एसिड। रिएक्शन करनी है इसकी PCl के साथ, जब इसकी रिएक्शन करोगे तो क्या बन जाएगा, एसिड क्लोराइड एस्टर बन जाएगा, क्या बन जाएगा, एसिड क्लोराइड ये आपका बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका जो OH है, ठीक है, सी डबल ओ एच का OH यहाँ से आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है, माइनस ओ एच, ठीक है, O H minus O H जो है बाहर निकल जाएगा और इसका सी एल आके आपका कहाँ लग जाएगा, इससे ओ सी एल बना लेगा, ठीक है, यानी कि N H two C H two C O C L, क्या हो गया, N H two C H two C O C L, और ये जो आपका ओ एच निकला था ये आपका पी सी एल फोर के साथ में बाहर निकल जाएगा। तो अब ये कैसा हो गया आपका, एक्टिव हो गया, ठीक है, अब ये क्रियाशील हो गया। थर्ड कह रहा है अमाइनो एसिड अणु का जुड़ना। अब क्या करना है, अमाइनो एसिड अणु को इस पर जोड़ना है, जो आपका क्रियाशील ग्रुप बना है अमाइनो एसिड का सी डबल ओ एच, अब इस पर आपको क्या लाना है, अमाइनो एसिड का जुड़ना। अब इस पर अमाइनो एसिड आपको ऐड कर देना है, किस तरह से ऐड करना है, अमाइनो एसिड का जुड़ना, ठीक है, Coupling of amino acid molecule कह रहा है इस स्टेप में प्रोटेक्टेड तथा एक्टिवेटेड दोनों ग्रुप होंगे। प्रोटेक्टेड आपका NH2 ग्रुप क्या होगा, प्रोटेक्ट रहेगा, और जो आपका एक्टिवेटेड ग्रुप है, क्रियाशील ग्रुप है आपका सी डबल ओ एच, ठीक है, सी डबल ओ एच को हमने किसमें बदल दिया, सी ओ सी एल में बदल दिया है। अमाइनो एसिड के एस्टर या एसिड क्लोराइड ग्रुप किसी दूसरे अमाइनो एसिड के NH3 ग्रुप से क्रिया कर, NH3 नहीं।
NH2 ग्रुप से क्रिया कर पेप्टाइड बॉन्ड बना लेते हैं। क्या करेंगे, अब ये पेप्टाइड बॉन्ड बना लेंगे, ठीक है। सी डबल ओ एच का जो एक्टिव ग्रुप होगा सी ओ सी एल में हमने कन्वर्ट कर लिया ना, एस्टर या एसिड क्लोराइड ग्रुप में। अब क्या होगा, किसी दूसरे अमाइनो एसिड के NH2 ग्रुप से, ठीक है, किससे, NH2 ग्रुप से क्रिया करके क्या बना लेगा, अब ये पेप्टाइड बॉन्ड बना लेगा। किस तरह से बनेगा चलिए देखते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया, ठीक है, थैलिल। क्या हो गया ये phthalyl, P T H A L Y L, P H T H A L Y L, ये आपका क्या हो गया, थैलिल ग्रुप हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करना है, क्लोराइड में कन्वर्ट कर लिया इसको, ठीक है, किसमें, क्लोराइड में, यानी कि क्या था आपका N H two C H two C double O H था, ठीक है। क्या था आपका, ये आपका क्या था, यहाँ पर क्या था आपका ओ, ठीक है, डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ था कुछ इस तरह से, C double bond O, C double bond O, C double bond O, ठीक है, कुछ इस तरह से। और दूसरा क्या था आपका अमाइनो एसिड, ठीक है, N H two C H two और आपका सी डबल ओ एच था, ठीक है। तो इस तरह से क्या करा है इसको, इसको एच ओ है और इसका एच टू, ठीक है, यहाँ से आपका एच टू बाहर निकाल दिया, ठीक है। एच टू जब यहाँ से आप बाहर निकालोगे तो कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन आपका आके लग जाएगा, ठीक है, क्या लग जाएगा, अब ये क्या बनेगा आपका, अब ये कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका double bond O, double bond O, single double bond यहाँ पर एन एच, ठीक है, क्या लग जाएगा, दोनों हाइड्रोजन इसके चले गए, ठीक है, गए। अब क्या बचेगा, सी एच टू और आपका सी डबल ओ एच बचेगा, क्या बचेगा, सी डबल ओ एच बचेगा। अब इसकी रिएक्शन किससे कर देनी है, पी सी एल फाइव से, किससे, पी सी एल फाइव से करोगे तो इसका सी एल माइनस आपका आगे कहाँ लग जाएगा, इससे लग जाएगा, और ये ओ एच आपका जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। सी एल आपका ओ सी एल बना लेगा और ओ एच कहाँ चलाएगा, P C L four O H के साथ में बाहर निकल जाएगा, तब जाके आपका ये बनेगा, ठीक है, तब जाके आपका इतना मॉलिक्यूल बनेगा पी सी एल के साथ में रिएक्शन करने पर। अब बन गया आपका ये, ठीक है, इतना बन गया। अब क्या करना है, इसमें अमाइनो एसिड को जोड़ना है, क्या करना है, अब ये एक्टिव बन गया आपका सी डबल ओ एच ग्रुप, क्या हो गया, क्लोराइड बन गया, एसिड क्लोराइड बन गया। अब ये आपका कैसा हो गया, एक्टिव हो गया, ठीक है। अब इसमें आपको नेक्स्ट जो आपका अमाइनो एसिड का मॉलिक्यूल होगा वो आपको ऐड करना है। तो क्या हो गया, एन एच टू और C H C double O H, और इससे क्या लगा हुआ है आपका आर, ठीक है, आर ना होकर आपका क्या हो सकता है यहाँ पर सी एच टू हो सकता है, ठीक है, क्या हो सकता है, सी एच टू हो सकता है, ठीक है, ये तीर लगा हुआ है। तो अब यहाँ से क्या होगा, जो आपका क्लोरीन है, ठीक है, एसिड क्लोराइड का क्लोरीन और एन एच टू का एच, यहाँ से एच सी एल क्या होगा आपका बाहर निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा, एच सी एल आपका बाहर निकल जाएगा और कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आपका बॉन्ड बन जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आपका बॉन्ड बन जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है।
यहाँ पर ये नाइट्रोजन और आपका ये कार्बन, ठीक है। ऑक्सीजन आपका यहाँ आ जाएगा और हाइड्रोजन आपका यहाँ आ जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा किसके बीच में, कार्बन और आपका नाइट्रोजन के बीच में, ठीक। तो यहाँ से क्या था, ये एच आपका बाहर चला गया, तो ये आपका बन जाएगा, ठीक है। इसमें क्या हो गया, एडिशन हो गया, ठीक है। क्या एक और अमाइनो एसिड आके आपका जुड़ गया है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ कह रहा है सुरक्षात्मक समूह का निष्कासन। अब जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, ठीक है, ये आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, अब इसको क्या करना है, दोबारा से बाहर निकालना है, ठीक है, या रिमूवल करना है, ठीक है, किसका, प्रोटेक्टिंग ग्रुप का। किस तरह से होगा, सुरक्षात्मक समूह का निष्कासन कह रहा है पॉलीपेप्टाइड बनाने के बाद प्रोटेक्टिंग ग्रुप को hydrogen hydrazine NH2 single bond NH2 या अन्य किसी पदार्थ के साथ उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्रिया करके अलग करा देते हैं। क्या कर देते हैं, मान लो अब आपका क्या हो गया, पॉलीपेप्टाइड बन गया, ठीक है, क्या हो गया, पॉलीपेप्टाइड बन गया। अब क्या करना है, जो आपको प्रोटेक्टिंग ग्रुप था उसका क्या करना है, उसको बाहर निकालना है। कैसे, हाइड्रोजन के साथ में, ठीक है, किसके साथ में, hydrogen NH2 single bond NH2 या उसकी जगह पे आपका कोई अन्य पदार्थ हो सकता है के उत्प्रेरक के साथ में, उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्रिया कर अलग कर देते हैं किसको, प्रोटेक्टिंग ग्रुप को, ठीक है, किसको, अब हमने प्रोटेक्टिंग ग्रुप लगाना निकालना है, ठीक है। तो क्या हो, हो गया आपका, ये जो आपका पूरा बना हुआ था पेप्टाइड, ठीक है, हमने क्या ले लिया, पेप्टाइड ले लिया। अब पेप्टाइड की रिएक्शन हमने किसके साथ में करा दी, हाइड्रोजीन के साथ में, ठीक है, किसके साथ, हाइड्रोजीन के साथ। जब इसकी रिएक्शन कराएंगे हम पेप्टाइड की, तो क्या होगा, यहाँ से आपका जो प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, ठीक है, क्या था, प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, वो आपका अब यहाँ से बाहर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, रिमूवल ऑफ प्रोटेक्टिंग ग्रुप हो जाएगा। तो ये ले लो भाई हाइड्रोजन, ठीक है, क्या है आपका हाइड्रोजन, और ये आपका क्या था, प्रोटेक्टिंग ग्रुप था। अब इसने क्या करना है, बाहर निकलना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से आपका हाइड्रोजन जो था आपका, वो आपका यहाँ से इसको क्या कर देगा, ब्रेक कर देगा, ठीक है। और क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर मान लो H और यहाँ पर आपका NH, ठीक है, और दूसरा आपका <clears throat> यहाँ पर आपका NH आ जाएगा और इधर आपका क्या आ जाएगा, H आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, एक तरफ आप जो NH2 NH2 ये आपका दो बार लिखा हुआ है, हमने इसको कुछ इस तरह से लिख लिया, ठीक है। एक बार क्या हो गया, इधर H हमने लगा दिया, इधर NH लगा दिया, ठीक है, NH और इधर हमने NH लगा दिया, इधर H लगा दिया, ठीक है। तो इधर बन क्या जाएगा आपका, इधर इतना वाला जो है मॉलिक्यूल आपका बन जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ और आपका NH और सी डबल बॉन्ड ओ और आपका NH, ठीक है। तो एक मॉलिक्यूल आपका ये मिल जाएगा, जिसे क्या कहते हैं, थैलिडामाइड। क्या कहते हैं, थैलिडामाइड। क्या कहेंगे इसको, ये आपका हो जाएगा थैलिडामाइड। बकाया आपका यहाँ से बचा हुआ है, यहाँ से क्या बच गया आपका, एन एच ये है और एक एच ये है, तो क्या होगा, एन एच टू हो गया, ठीक है, एक एन एच ये और एक एच ये, तो क्या होगा एन एच टू। बाकी आपका क्या है, सी एच टू लगा हुआ है, फिर आपका सी ओ लगा हुआ है, फिर एन एच लगा हुआ है, एंड आपका सी एच लगा हुआ है, और सी एच से आपका आर लगा हुआ है, और आपका क्या बच गया, C double O H group बच गया, ठीक है। इस तरह से ये आपका पेप्टाइड क्या हो गया, बाहर हो गया, और आपका जो प्रोटेक्टिंग ग्रुप था वो आपका किस फॉर्म में, थैलिडामाइड की फॉर्म में बाहर निकल गया, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप था उसको हमने बाहर कर दिया, ठीक है। अब कह रहा है बनाने की विधियां, क्या बनाने की विधियां, पॉलीपेप्टाइड बनाने के लिए कई मेथड दिए गए हैं। जैसे नंबर एक आपका क्या हो जाएगा, शीहांस मेथड, ठीक है, शीहांस विधि जो कि 1949 में दी गई थी, ठीक है, कब, उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। क्या, शीहांस मेथड। नंबर एक की बात करेंगे, इन्होंने थैलिक एनहाइड्राइड को प्रोटेक्टिंग ग्रुप के रूप में प्रयोग किया था। किसको, जो आपके शीहांस थे, इन्होंने उन्नीस सौ उनचास में थैलिक एनहाइड्राइड को प्रोटेक्टिंग ग्रुप के रूप में जो है प्रयुक्त किया था, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, थैलिक एनहाइड्राइड। क्या है आपका, थैलिक एनहाइड्राइड। ये किसकी तरह काम करेगा, प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह काम करेगा। तो प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह जब ये काम करेगा तो इसमें क्या होगा, आपका जो अमाइनो एसिड का एन एच टू ग्रुप होगा, अमाइनो एसिड का एन एच टू ग्रुप होगा, वो थैलिक एनहाइड्राइड से रिएक्शन करेगा और क्या हो जाएगा, यहाँ से माइनस एच टू ओ आपका बाहर निकल जाएगा, माइनस एच टू ओ आपका यहाँ से बाहर निकल जाएगा और ये आपका कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड जो है आपका इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। ये आप चाहें तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, और ये आपका carbon double bond oxygen, carbon double bond oxygen, single bond, single bond N, ठीक है, डॉट सी एच टू और सी डबल ओ एच, ठीक है। इस तरह से आपका ये बन जाएगा, ठीक है। प्रोटेक्टिंग ग्रुप लग जाएगा आपका अमाइनो एसिड के साथ में, ठीक है। अब क्या करना है, अब इसी को हमें एसिड क्लोराइड बनाना क्या करना है अभी, इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ में कर दी, पीसीएल के साथ में, ठीक है। किसके साथ, पीसीएल के साथ रिएक्शन करेंगे तो C double O H group का क्या हो जाएगा, क्लोराइड बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से ओ एच आपका बाहर निकल जाएगा, माइनस ओ एच कर दो और क्या हो जाएगा, सबसे बाहर क्या आ जाएगा आपका सी डबल ओ एच पे क्या हो जाएगा, सी ओ सी एल हो जाएगा। अब ये कैसा हो गया आपका, एक्टिव हो गया या क्रियाशील हो गया C double O H group. अब क्या होगा, अगला जो आपका अमाइनो एसिड आएगा, ठीक है, अगला अमाइनो एसिड आएगा उसका एन एच टू ग्रुप क्या करेगा, क्रियाशील जो आपका क्लोरीन है इससे रिएक्शन करेगा और एच सी एल जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा। क्या हो जाएगा आपका एच सी एल, अब आपकी रिएक्शन यहाँ से शुरू होगी, ठीक है। माइनस एच सी एल आपके यहाँ से बाहर निकल गया और क्या होगा, बॉन्डिंग हो जाएगी किसके बीच में, कार्बन के बीच में और आपकी नाइट्रोजन के बीच में, ठीक है। अब कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड हो जाएगी, मतलब कि आपका एक पेप्टाइड बॉन्ड यहाँ से बन जाएगा। क्या हो जाएगा, पेप्टाइड बॉन्ड जो है आपका यहाँ से बन जाएगा, ठीक है। तो कहाँ बनेगा अभी, यहाँ पर, और ये नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बन गया तो आपका है क्या, ठीक है, सी एच टू।
तो ये आपका क्या है, जो आपका थैलिक एनहाइड्राइड था और आपका क्या था, ये इतना ग्रुप, यहाँ से क्या था आपका Cl लगा हुआ था और ये जो NH2 पे दूसरा हाइड्रोजन था, ये Cl और ये हाइड्रोजन बाहर निकल गए। अब क्या हुआ आपका कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बन गया, ठीक है। कार्बन पे आपका कुछ इस तरह से लगा रहेगा और आपका NH, ठीक है। कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में इसी बॉन्ड को कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। क्या कहते हैं, PB, यानी कि पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। बाकी आपका वो जो ज्यों का त्यों लगा दो, ठीक है। क्या लग गया, NH और आपका CH से क्या लगा होता है, आर, आर यहाँ लगा होता है CH से, ना कि N से, ठीक है। तो CH और सी डबल ओ एच, ठीक है, क्या हो गया, C H C double O H, ठीक है, ये कुछ फर्जीवाड़ा है, C H C double O H, ये आपका क्या बन गया, पेप्टाइड बॉन्ड बन गया। अब क्या करना है, दोबारा से इसकी रिएक्शन कर दो भाई, जो आपका सी डबल ओ एच है इसको दोबारा से हमें क्या करना है, क्लोराइड बनाना है। क्या करना है, एसिड क्लोराइड बनाना है, ठीक है। दोबारा से पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन कर दो तो C double O H group किसमें बदल जाएगा, सी ओ सी एल में बदल जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या कर दिया भाई, इसकी रिएक्शन पी सी एल के फाइव, पी सी एल फाइव के साथ में कर दी, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये जो आपका C double O H group था ये क्या हो जाएगा, सी ओ सी एल बन जाएगा, यानी कि एसिड क्लोराइड बन जाएगा। और अब ये कैसा हो जाएगा, क्रियाशील हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, क्रियाशील हो जाएगा, यानी कि अब आने वाला जो आपका अगला अमाइनो एसिड ग्रुप होगा वो आपका सी एल के साथ में रिएक्शन कर लेगा और क्या बना लेगा, एक नया पेप्टाइड, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये बन गया क्रियाशील, ठीक है। क्या हो गया, क्रियाशील, सी डबल ओ एच ग्रुप आपका क्रियाशील हो गया। अब दूसरा ये जो आपका अमाइनो एसिड है, ठीक है, क्या है आपका, यहाँ सी एच टू हो सकता है या सी एच आर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ सी एच टू लिखा हुआ है तो आर लगाने की जरूरत नहीं है। अब इसका सी एल और एन एच टू का एच, इसका सी एल और एन एच टू का हाइड्रोजन मिलके क्या करेंगे, माइनस एच सी एल की फॉर्म में इसको बाहर निकाल देंगे, ठीक है। माइनस एच सी एल आपका बाहर निकल जाएगा। अब देखो यहाँ पर इस कार्बन के बीच में और इस नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बनेगा, ठीक है। कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आपका बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। किस तरह से बनेगा, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आपका क्या हो जाएगा, बॉन्ड हो जाएगा, ठीक है। किस तरह से, मान लो ये तो आपका एन सी एच टू लिखा हुआ है, फिर सी ओ एन एच यानी कि एक पेप्टाइड बॉन्ड आपका यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। फिर क्या है सी एच, फिर क्या है आपका सी ओ, और ये क्या है आपका एन एच, और ये क्या है आपका सी ओ, ठीक है। तो दूसरा पेप्टाइड बॉन्ड अब आपका यहाँ पर बन गया। बाकी बचा हुआ क्या है आपका C H two C double H, क्या बचा हुआ है आपका C H two C double O H, ठीक है। अब क्या करना है, जो आपका क्या था प्रोटेक्टिंग ग्रुप जो आपने लिया था थैलिक एनहाइड्राइड, अब इसका क्या करना है, रिमूवल करना है। क्या करना है, रिमूवल। तो रिमूवल कब होगा भाई, हाइड्रोजन के साथ में रिएक्शन करा दो। किसके साथ, पेप्टाइड जो बना है पेप्टाइड की रिएक्शन आप हाइड्रोजन के साथ में करा दो और क्या हो जाएगा आपका जो प्रोटेक्टिंग ग्रुप था वो आपका रिमूव हो जाएगा। प्रोटेक्टिंग प्रोटेक्टिंग ग्रुप आपका क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन के साथ में रिएक्शन करा दो यहाँ पर कुछ इस तरह से जैसे अभी कराया था। इधर क्या ले लो एन और इधर आपका एन एच और इधर ले लो आप एच और इधर क्या ले लो आप सॉरी एन एच और इधर क्या आ जाएगा आपका एच आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका एच और ये एच एन एच बन जाएगा और एक एन एच ये है आपका, ठीक है, और सी एच टू और एक एन एच और एक एच, ठीक है। तो C H two N H C H two बन जाएगा और आपका क्या बन जाएगा यहाँ पर इस तरह से आपके दो जो है एन एच और आपका एक एन एच, ठीक है। इस तरह से आपका ये जो प्रोटेक्टिंग ग्रुप था पीजी था, ये आपका बाहर निकल जाएगा, बाकी आपका N H two C H two बन जाएगा, ठीक है। N H two C H two C H two और C O C O N H, फिर क्या लगा हुआ है सी एच से आपका आर लगा हुआ है, इस सी एच से क्या लगा हुआ है आपका आर लगा हुआ है। फिर क्या था आपका सी ओ एन एच, क्या था आपका यहाँ पर था आपका सी ओ और एन एच, फिर क्या था आपका सी एच टू, यहाँ पर क्या है आपका सी एच टू, यानी कि एक जो है पेप्टाइड आपका यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है, सी एच टू और आपका क्या है सी डबल ओ एच है, ठीक है। तो इसमें पेप्टाइड बॉन्ड कितने, एक पेप्टाइड आपका यहाँ पर है, दूसरा पेप्टाइड आपका यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर, यानी कि दो पेप्टाइड बॉन्ड इसमें बने हुए हैं, तो इसको कहते हैं डाई पेप्टाइड। क्या कहते हैं, डाई पेप्टाइड। अगर आपको ट्राई कर ट्राई पेप्टाइड बनाना है तो आपको जो C double O H group है इसकी दोबारा से आपने क्या करना है, पी सी एल फाइव के साथ में रिएक्शन कर देना है और C double O H group आपका सी ओ सी एल में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर आप ले आना एक अमाइनो एसिड जो कि उसका एन एच टू और इसका C L, N H two का हाइड्रोजन, इसका सी एल, एच सी एल की फॉर्म में बाहर चला जाएगा और एक आपका नया पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा, यानी कि एक पेप्टाइड आपका और बन जाएगा, तो कैसा हो जाएगा आपका ट्राई पेप्टाइड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से पेप्टाइड का फॉर्मेशन करते हैं और जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप होता है उसको हम बाद में निकाल देते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है। दूसरी विधि है आपकी वर्गमैन विधि। क्या है आपकी वर्गमैन मेथड। इस विधि में सुरक्षात्मक समूह आपका C six H C six H five C H two O C O होता है। क्या होता है, C six H five C H two O C O. ये आपका क्या करेगा, प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह कार्य करेगा, प्रोटेक्टिंग प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह कार्य करेगा, ठीक है। तो प्रोटेक्टिंग ग्रुप जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप होता है उसी को हमने क्या कर लेते हैं, एसिड क्लोराइड बना लेते हैं। प्रोटेक्टिंग ग्रुप का एसिड क्लोराइड यानी कि जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप है C six H five C H two और आपका O C double O H, ठीक है। तो इसका क्या होगा, इस पे मान लो कुछ भी आपका लगा होगा, ठीक है, इसके बाद ये आपकी लाइन दिख, दिख रही है, इस पे कुछ ना कुछ आपका लगा होगा, ठीक है, सी डबल ओ हो सकता है, ठीक है, या सी ओ एच हो सकता है। तो यहाँ पर क्या होगा आपका जो पी सी एल फाइव होगा, क्या होगा, पी सी एल फाइव होगा, वो इस वाले ग्रुप से रिएक्शन करके इसका जो बाहरी एक एटम होगा उसको हटा देगा और यहाँ पर क्या लगा लेगा, अपना सी एल लगा लेगा आके, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, ये आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप कैसा हो जाएगा, क्लोराइड बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा, क्लोराइड बन जाएगा।
अब आपका आने वाला जो अमाइनो एसिड होगा, आने वाला जो आपका अमाइनो एसिड का मॉलिक्यूल होगा, वो क्या करेगा, प्रोटेक्टिंग ग्रुप का जो आपका Cl है, ठीक है, क्लोराइड बना हुआ है, उसका Cl और अमाइनो एसिड के NH2 का एक हाइड्रोजन क्या बना लेंगे, ये माइनस एच सी एल की फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे और नाइट्रोजन और इस वाले कार्बन के बीच में क्या है आपका बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका C six H five C H two O C O, ये आपका था सी ओ और आपका एन एच, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, पी बी, यानी कि पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। बाकी आपका क्या बचा हुआ है, इसके बीच में बॉन्ड बन गया C H C double O H, ठीक है, सी एच और इसी कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है, एक आर लगा हुआ है और आपका सी डबल ओ एच, ठीक है। तो इस तरह से एक पेप्टाइड यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ठीक है, एक पेप्टाइड बॉन्ड बन गया, या इसको हम मोनोपेप्टाइड कह सकते हैं। नेक्स्ट इसकी रिएक्शन जो आपका एक पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है, एक पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है, इसकी रिएक्शन किसके साथ करनी है, पहले पी सी एल फाइव के साथ करनी है, ठीक है। पहले किसके साथ, पी सी एल फाइव के साथ करोगे तो क्या होगा, C double O H group क्या बन जाएगा, ये आपका जो C double O H group है वो पी सी एल के फाइव, पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन करने पर क्या बन जाएगा, सी ओ सी एल बन जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा आपका एक्टिव हो जाएगा, ठीक है, कैसा हो जाएगा, एक्टिव या क्रियाशील हो जाएगा एसिडिक ग्रुप। उसके बाद क्या करना है भाई, इतना हो गया। इसके बाद दूसरे नंबर पे आपको N H two C double N H two C H C double H, यानी कि दोबारा से आपको एक अमाइनो एसिड के साथ में रिएक्शन कर देनी है, एन एच टू और सी एच आर और सी डबल ओ एच, ये आपका दोबारा से एक नया अमाइनो ग्रुप आ गया, इसकी अमाइनो एसिड आ गया, इसकी रिएक्शन अब जो आपका एक्टिवेट था, ठीक है, C O C L two, C O C L, इसके साथ रिएक्शन कर देनी, दोबारा से आपका क्या होगा, यहाँ से माइनस एच सी एल जो है बाहर निकल जाएगा और एक पेप्टाइड बॉन्ड आपका और नया बन जाएगा, ठीक है। तो किस तरह से होगा, यहाँ पर आपका एक पेप्टाइड बॉन्ड जो है बना हुआ है, ठीक है, ये क्या है, एक पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक, और बाकी क्या था आपका सी एच और क्या था आपका सी डबल ओ, ठीक है, C H C double O group लगा हुआ था, देखो C six H five C H two O C O और सी एच क्या था, C O N H C H C double O H, C O N H C H आपका सी डबल ओ एच जो कि आपका यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है, C O N H C H C double O H इतना था। अब इसमें क्या करा, दोनों की हमने रिएक्शन एक ही बार में यहाँ पर इन्होंने करवा दी है, ठीक है, दोनों की रिएक्शन जो है इस तरह से करवा दी, तो आपको क्या मिल गया है, कुछ इस तरह का ये जो है पेप्टाइड मिल गया है, ठीक है, क्या मिल गया है, पेप्टाइड मिल गया। पहले क्या करा था भाई, इसकी रिएक्शन करा दी थी, जब इसकी रिएक्शन करा दी थी तो हमें क्या मिल गया था, सी ओ सी एल मिल गया था, ठीक है, बाकी आपका एक पेप्टाइड इससे लगा हुआ है, ठीक है, तो वो।
सी ओ सी एल मिल गया। बाकी इससे आपका क्या लगा हुआ है, बाकी इससे आपका एन एच और आपका सी एच लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, सिंगल बॉन्ड ओ और बाकी आपका सी एच टू और आपका सी सिक्स एच फाइव, ठीक है। यानी कि इतना वाला मॉलिक्यूल जो है आपका पूरा लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर इससे क्या लगा हुआ आर, ठीक। अब इसकी रिएक्शन पी सी एल फाइव के साथ में करा दी तो आपका ये बन गया, ठीक है, यानी कि जो आपका सी डबल एच था वो सी एल में आ गया। अब दोबारा इसकी रिएक्शन किसके साथ, अगले एक नए मॉलिक्यूल के साथ, ठीक है, इसके एन एच टू और आपका क्या होगा सी एच, इससे लगा दो आर टू, ठीक है, और आपका सी डबल ओ एच। अब यहाँ से इसका सी एल और इसका एच, ठीक है, माइनस एच सी एल जो आपका बाहर निकल जाएगा। अब क्या होगा, सी ओ और एन नाइट्रोजन के बीच में एक नया बॉन्ड बन जाएगा जो कि आपका यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, कहाँ पर बन रहा है आपका ये बॉन्ड जो है आपका नया बन रहा है, ठीक है। ये बॉन्ड आपका एक पहले से था आर, दूसरा आपका ग्रुप ये लग रहा है, तो यानी कि इसमें अब आपके दो पेप्टाइड बॉन्ड बन गए हैं, ठीक है। ये क्या है, ये पूरी रिएक्शन इन्होंने यहाँ पर करके ये नेक्स्ट स्टेप आया आपका, ठीक है। इन दोनों रिएक्शन होने के बाद आपका एक नया पेप्टाइड बन गया है, ठीक है, तब जाके ये आया, ठीक है। इन दोनों की रिएक्शन यहाँ पर हो चुकी है, कहने का मतलब दोनों से पहले इन्होंने इससे करा दी, फिर इससे करा दी, कराने के बाद ये आपका आया, ठीक है, डाई पेप्टाइड, ठीक है, दो पेप्टाइड। अब इसकी रिएक्शन किससे करा दी इनने, नेक्स्ट पैलेडियम हाइड्रोजन, ठीक है, पैलेडियम और हाइड्रोजन की उपस्थिति में जब इसकी रिएक्शन करा देंगे तो क्या होगा, जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, ठीक है, क्या था, प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, वो आपका बाहर निकल जाएगा और आपके पेप्टाइड कितने, एक ये है और एक आपका ये है, ठीक है, दो पेप्टाइड बॉन्ड आपके जो है यहाँ पर बने हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, एक आपका एनिलीन निकल जाएगा और एक आपका सीओ निकल जाएगा, ठीक है, एनिलीन सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री, क्या सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री आपका जो है यहाँ से निकल जाएगा और ये क्या निकल जाएगा आपका एक C H C O two group निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा आपका एक सी ओ टू ग्रुप जो है निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको ये निकलेगा कब, जब आपका यहाँ पर एक हाइड्रोजन आएगा, क्या आएगा, एक आपका यहाँ पर हाइड्रोजन आएगा, तभी क्या होगा C six H five C H three और आपका सी ओ टू निकल जाएगा, ठीक है। बाकी आपका ये जो एन एच है यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका एन एच टू, ठीक है, कहाँ से आ जाएगा आपका ये जो हाइड्रोजन है ये जहाँ कम पड़ते हैं, इनका मतलब क्या होता है कि इनमें क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, मतलब हाइड्रोजन की जहाँ कमी पड़ेगी हाइड्रोजन वहाँ पहुँच जाएगा, हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है आपका रिडक्शन कहलाता है, ठीक है। तो एन एच टू अब आपका क्या हो जाएगा N H two C H C O, ठीक है, N H two C H C O, फिर दोबारा से आपका क्या आ जाएगा C H C C H H C double O H, ठीक है। तो यानी कि इसमें आपके जो है पेप्टाइड बॉन्ड कितने होंगे, दो पेप्टाइड बॉन्ड, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका डाई पेप्टाइड हो जाएगा, क्या हो जाएगा डाई पेप्टाइड हो जाएगा, ठीक है। और आपका यहाँ से जो प्रोटेक्टिंग ग्रुप था वो आपका एनिलीन की फॉर्म में बाहर आ गया है, ठीक है।
थर्ड फिशर की विधि क्या है? थर्ड आपका है फिशर मेथड या फिशर की विधि। इस विधि में क्या होगा? इस विधि में टालुइन सल्फोनाइल क्या होगा? टालुइन सल्फोनाइल क्लोराइड रक्षात्मक अभिकर्म अभिकर्मक के रूप में या प्रोटेक्टिंग ग्रुप के रूप में प्रयोग किया जाता है। कौन सा ये याद रखना, टालुइन सल्फोनाइड और आपका क्लोराइड, सल्फोनाइल क्लोराइड, जिसे बाद में एच आई से क्रिया कराते हैं, क्रिया कराकर अलग कर देते हैं, ठीक है। तो टालुइन सल्फोनाइल और आपका क्या है क्लोराइड, इसको इसको किसकी तरह का यूज करते हैं, जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप होता है, ठीक है, प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह इसको यूज करते हैं, ठीक है। बाद में क्या करते हैं, एच आई के साथ में रिएक्शन करके इसको बाहर कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका पीजी यानी कि प्रोटेक्टिंग ग्रुप, ठीक है। प्रोटेक्टिंग ग्रुप का क्या कर लेते हैं, क्लोराइड बना लेते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा, क्लोराइड यानी कि सल्फोनिल क्लोराइड है। तो क्या करेगा ये अगले आने वाले ग्रुप से, ठीक है, जो कि आपका अमाइनो एसिड होगा, क्या होगा, अमाइनो एसिड होगा। यहाँ पर आपका क्या लगा हुआ है, सी टू एच फाइव, क्या लगा हुआ है, सी टू एच फाइव लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो आपका अमाइनो एसिड होगा ये क्या करेगा, इसका हाइड्रोजन और इसका क्लोरीन, ये दोनों क्या करेंगे, एच सी एल के फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। अब क्या होगा, आपका बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, किसके बीच में, सल्फर के बीच में और आपका नाइट्रोजन के बीच में, ठीक है। तो सल्फर और आपका नाइट्रोजन, इन दोनों के बीच में जो आपका बॉन्ड बन जाएगा, बाकी आपका सेम ज्यों का त्यों, मतलब कि आपका क्या हो गया, एक जो है पेप्टाइड बन गया, ठीक है, सल्फर और नाइट्रोजन के बीच में। अब क्या होगा, अब यहाँ पर क्या होगा आपका minus C two H five और ओ एच जो है बाहर निकल जाएगा, प्लस कब, जब हम इसमें एक दूसरा N H two C H और C double O C two H five group जोड़ेंगे, ठीक है। जब आप एक अमाइनो एसिड जोड़ोगे, ठीक है, तब क्या होगा, minus C two H five O H आपका एथिल अल्कोहल बाहर निकल जाएगा जब आप एथिल अमाइनो एसिड को जोड़ोगे तब, ठीक है। इससे क्या लगा हुआ है एन एच टू, तो ये कैसे निकलेगा, मान लो ये आपका क्या है सी टू एच फाइव, ठीक है, कितना है सी टू एच फाइव, और ये सी टू एच फाइव हो गया। इसमें क्या चाहिए, इसका जो हाइड्रोजन होगा एन एच टू लगा हुआ है भाई, ये एन एच टू है, ठीक है, एन और हाइड्रोजन कितने लगे हुए हैं, दो, तो यहाँ पर जो आपका हाइड्रोजन लगा हुआ है नाइट्रोजन से, ठीक है, दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, इसका एक हाइड्रोजन जो है इधर चला जाएगा और फिर करे फिर क्या कर लेगा, जो नाइट्रोजन बचा हुआ है आपका, ये नाइट्रोजन क्या करेगा, इस वाले कार्बन के साथ में बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। अब बन जाएगा ये आपका पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ से आपका एक H और यहाँ से सी टू एच फाइव ओ, तो क्या हो जाएगा C two H five O H हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बाहर निकल जाएगा और ये जाके आपका दोबारा से कहाँ लग जाएगा, आपका कार्बन ऑक्सीजन की जगह पे लग जाएगा, ठीक है। कहाँ लग जाएगा, यहाँ पर जो है आपका ये लग जाएगा, ठीक है। तो क्या लगेगा, एन एच लगेगा, सी एच इसी से आर लगेगा, C double O C two H five, इतना जो है आपका यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है।
ये बन गया आपका पेप्टाइड। अब क्या करना है, इसको गर्म कर देना साठ डिग्री सेंटीग्रेड पर और एच I के साथ में क्या कर देना है, इसकी रिएक्शन कर देनी है, ठीक है। यानी कि एच I के साथ में इसकी रिएक्शन करके क्या करते हैं हम, प्रोटेक्टिंग ग्रुप को बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो इसकी रिएक्शन कर दो अभी कुछ इस तरह से, तो क्या होगा आपका C C H three C six H four और एस एच क्या बन जाएगा, C three C H three C six H four और एस एच बन जाएगा। बाकी आपका क्या है जो बचा हुआ है आपका, ठीक है, क्या है जो आपका बचा हुआ है, माइनस एच टू ओ यहाँ से आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और बचेगा क्या आपका एन एच टू, क्या एन एच टू और आपका जो बच बकाया बचा हुआ है C H C O N H C H C double O C two H five, ठीक है। ये आपका क्या बन जाएगा, पेप्टाइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, पेप्टाइड। और इसी को कहते हैं ग्लाइसिल एलेनिन, क्या कहते हैं, ग्लाइसिल एलेनिन के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इस तरह से क्या करते हैं हम, इस तरह से जो आपके पेप्टाइड हैं, ठीक है, पेप्टाइड का फॉर्मेशन इस तरह से है, पेप्टाइड का सिंथेसिस जो है इस तरह से करते हैं। तीन विधियां थी, ठीक है, जिनको हमने एक एक करके पढ़ा था और पेप्टाइड को बनाया था। पेप्टाइड का जो अमाइनो ग्रुप होता है उसको क्या करते हैं, एक प्रोटेक्टिंग ग्रुप देते हैं, ठीक है। और जो आपका सी डबल एच ग्रुप होता है उसको हम एक्टिव करते हैं, ठीक है, या क्रियाशील बनाते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो आपका अगला आने वाला अमाइनो एसिड ग्रुप होता है वो क्या करता है, जो आपका एन एच टू ग्रुप है उससे रिएक्शन करके क्या होता है, बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, पेप्टाइडों को बना बनाते हैं, ठीक है। और उसके बाद में जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप होता है उसको बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे कि इसका बाहर निकलने पर कोई फर्क ना पड़े किसके, जो आपका प्रोटेक्टिंग ग्रुप था, ठीक है। इसकी कुछ कंडीशंस हैं, इनमें कुछ इसके कुछ गुण होने चाहिए, तभी ये जो है प्रोटेक्टिंग ग्रुप की तरह काम करेगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा पेप्टाइडों का बनाना या पेप्टाइड का सिंथेसिस। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.